ढाई किलो का हाथ 40 करोड़ की ओपनिंग देख anil sharma ने कर दिया गदर तीन का ऐलान। पहले दिन बाक्स ऑफिस पर तूफान की तरह काटा गदर तो सलमान खान का आया जोरदार रिएक्शन। वीकेंड पर तोड़ सकती है पठान का रिकॉर्ड, बहुत पीछे छूट गई खिलाड़ी कुमार की ओ माई गॉड। तीन दिन में 200 करोड़ के आंकड़े को पार कर सकती है तारा सिंह और सकीना की जोड़ी। 22 साल बाद तारा सिंह और सकीना की जोड़ी बाक्स ऑफिस पर रिकॉर्ड बनाने की तरफ आगे बढ़ रही है। फिल्म वीकेंड खत्म होने तक 200 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर सकती है। फिल्म ने पहले दिन 40 करोड़ रुपए से ज्यादा का बिजनेस किया। वीकेंड के दोनों दिन में ये आंकड़े दोगुना होने की संभावना दिख रही है। वजह यह है कि सिनेमाघरों में पहले दिन से भी ज्यादा भीड़ देखने को मिल रही। अधिकांश सिनेमाघरों में सभी शो हाउसफुल चल रहे हैं। माना जा रहा है कि तीसरे दिन नेटवर्क के मामले में सनी पाजी की फिल्म पठान का रिकॉर्ड तोड़ देगी। हालांकि फिल्म की ग्रैंड ओपनिंग देखकर anil sharma खुशी से फूले नहीं समा रहे। उन्होंने अगले साल गदर तीन रिलीज करने का ऐलान कर दिया। हालांकि गदर की ग्राउंड ओपनिंग देखकर बॉलीवुड के भाईजान कहे जाने वाले सलमान खान का माथा ठनक गया। उन्होंने फिल्म पर अपना रिएक्शन दिया। हम आपको इस रिपोर्ट में बताएंगे कि सलमान खान का क्या रिएक्शन सामने आया है। gadar 2 के रिलीज के दूसरे दिन भी लोगों में उसी तरह का उत्साह है। कोई ट्रैक्टर से फिल्म देखने पहुंच रहा तो कोई सिनेमा घरों में ही नाच रहा है। हाल में हिंदुस्तान जिंदाबाद के नारे भी खूब गूंज रहे हैं। सैकनिक की रिपोर्ट के मुताबिक साल 2001 में रिलीज हुई गदर एक प्रेम कथा का सीक्वल gadar 2 ने पहले दिन बाक्स ऑफिस पर 40 करोड़ रुपए का कारोबार किया। यह आंकड़ा sunny deol की पिछली पुरानी फिल्मों की ओपनिंग से कहीं ज्यादा है। gadar 2 एक्टर की सबसे बड़ी ओपनर फिल्म बन चुकी है। उनके 40 साल के लंबे करियर में जीत, घातक, डर, बॉर्डर से लेकर यमला पगला दीवाना जैसी फिल्में सुपरहिट साबित हुई। gadar 2 की एडवांस बुकिंग भी शानदार रही। देश भर से sunny deol के फिल्म के लिए सात लाख बाईस हजार आठ सौ इक्कीस टिकटें धड़ाधड़ बिक गई। इस तरह रिलीज के पहले दिन ओपनिंग डे पर anil sharma की डायरेक्टेड फिल्म ने सत्रह दशमलव छह करोड़ रुपए की कमाई कर ली। फिल्म ने पहले ही दिन आदि पुरुष को पीछे छोड़ दिया। हालांकि पहले दिन पठान से थोड़ा पिछड़ गई, लेकिन तीसरे दिन के कुल कलेक्शन में gadar 2 पठान को पीछे छोड़ सकती है। अगर gadar 2 के साथ रिलीज हुई akshay kumar की ओ माई गॉड की बात की जाए तो पहले दिन 11 करोड़ के लगभग फिल्म की कमाई हुई। बता दें कि 27 सुधार के बाद सेंसर बोर्ड ने फिल्म को एक ही मान्यता दी, यानी कि यह फिल्म 18 साल से छोटी उम्र के लोग नहीं देख सकते। हालांकि फिल्म रिलीज होने से पहले यह दावा किया जा रहा था कि यह फिल्म बच्चों के लिए बन रही है। वहीं दूसरी ओर फिल्म के पहले दिन के कलेक्शन और सिनेमाघरों में भारी भीड़ के बाद बॉलीवुड के भाईजान का रिएक्शन आया। बॉलीवुड के दबंग खान यानी सलमान खान ने gadar 2 की तारीफ की है। उन्होंने sunny deol की तारीफ करते हुए एक इंस्टाग्राम पोस्ट शेयर किया। सलमान खान ने पोस्ट में लिखा, ढाई किलो का हाथ बराबर 40 करोड़ की ओपनिंग, सनी पाजी कमाल कर रहे हैं, gadar 2 की पूरी टीम को बधाई। सलमान खान के इस पोस्ट पर लोग खूब कमेंट कर रहे हैं और sunny deol को बधाई दे रहे हैं। सलमान खान के इसी पोस्ट पर बॉलीवुड क्वीन कंगना रनौत की भी नजर पड़ी। कंगना रनौत ने सलमान खान का इंस्टाग्राम पोस्ट अपनी स्टोरी पर साझा किया। इसको साझा करने के साथ ही एक्ट्रेस ने gadar 2 की तारीफ की। उन्होंने तालियों वाला इमोजी सोशल मीडिया पर पोस्ट किया। कंगना रनौत की स्टोरी देखने के बाद सलमान खान और sunny deol दोनों ही काफी खुश होंगे। sunny deol की फिल्म लोगों को पसंद आ रही है, इसी वजह से लगातार लोग फिल्म देखने पहुंच रहे हैं। बीते दिन sunny deol ने स्पेशल स्क्रीनिंग रखी थी, जिसके बाद कई बॉलीवुड के सितारे फिल्म देखने पहुंचे। सभी sunny deol की फिल्म की तारीफ कर रहे हैं।